हेलो फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Current affairs का जो Practice Test नंबर है 18 से लेकर 20 तक। इससे पहले 1 से 17 तक ऑलरेडी सेट अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Practice Test नंबर 18 की। Practice Test नंबर 18 का जो पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि किस शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म निर्माता ने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 जीता है? तो ये जीते हैं केजंग डी थोंगडेंग। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस देश ने जुलाई 2020 में एक जासूसी उपग्रह ऑफेक्स 16 को लॉन्च किया है? तो ये ऐसा करने वाला जो देश है वो है इजराइल। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन सा देश कोयला और परमाणु ऊर्जा दोनों से बाहर निकलने वाला पहला औद्योगिक देश बन गया है? तो ये देश है जर्मनी। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा कचरे के निपटान की समस्या को दूर करने के लिए तथा उसे बिजली उत्पादन के लिए वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल की शुरुआत की गई है? तो वेस्ट टू एनर्जी नामक पहल की शुरुआत करने वाला जो राज्य है वो है उत्तराखंड। नेक्स्ट है कि केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा देश का पहला ई चार्जिंग प्लाजा कहाँ स्थापित किया गया है? तो देश का पहला ई चार्ज, चार्जिंग प्लाजा जो है वो नई दिल्ली में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है कि कॉरपोरेट सेक्टर में भारत की तीसरी तेजस एक्सप्रेस रेलगाड़ी को किन दो शहरों के बीच शुरू की गई है? तो ये जो है वो शुरू किया गया है वाराणसी से इंदौर के बीच। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस शहर में राष्ट्रीय जैविक खाद महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो राष्ट्रीय जैविक खाद महोत्सव का जो आयोजन है वो नई दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत के यात्रा पर आए मार्सेलो रेबेलो किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये पुर्तगाल के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2020 का थीम क्या था? तो उसका थीम था वुमेन इन साइंस। नेक्स्ट है हमारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू करने वाला देश का पहला अरब देश कौन बन गया है? तो ये देश है संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट है कि ब्रेक्जिट के पश्चात यूरोपीय संघ में अब कुल कितने सदस्य देश बचे हैं? तो अब सदस्य बचे हैं 27। नेक्स्ट है कि किस संस्थान द्वारा हाल ही में युवा विज्ञानी कार्यक्रम यानी यूविका के दूसरे सत्र का शुभारंभ किया गया है? तो ये किया गया है इसरो में। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा 21 दिन में रेपिस्ट को फांसी दिए जाने को लेकर एक कानून बनाने हेतु एक प्रस्ताव मंजूर किया गया है? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट हमारा कि भारत न्याय प्रणाली के संबंध में टाटा ट्रस्ट, टाटा ट्रस्ट द्वारा जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अनुसार पूरे देश में लोगों को न्याय दिलाने के मामले में अग्रणी राज्य कौन है? तो वो राज्य है महाराष्ट्र। नेक्स्ट है हमारा कि नवंबर 2019 में किस राज्य में राष्ट्रीय जनजातीय शिल्प मेला का आयोजन हुआ था? तो ये हुआ है उड़ीसा में।
नेक्स्ट हमारा घर घर रोजगार हेतु किस राज्य ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? तो ये ऐसा करने वाला जो राज्य है वो है पंजाब। नेक्स्ट है कि ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो ऑरेंज फेस्टिवल की अगर बात करते हैं तो ऑरेंज फेस्टिवल जो है वो मणिपुर में मनाया गया। नेक्स्ट है कि किस कंपनी ने 2030 तक कार्बन निगेटिव होने की घोषणा की है? तो ऐसा करने वाला जो कंपनी है वो है माइक्रोसॉफ्ट। नेक्स्ट है कि हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार दल दल दक्षता सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो वो राज्य है गुजरात। नेक्स्ट है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार संगी मोबाइल ऐप जारी किया है? तो रोजगार संगी ऐप मोबाइल ऐप जारी करने वाला जो राज्य है वो है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है कि इंदिरा गृह ज्योति योजना किस की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो इंदिरा ज्योति गृह योजना की शुरुआत जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को वर्ष 2019 के लिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं प्रदान किया गया है? तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अकीरा योशिनो को नहीं प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है कि किस अभिनेता को वर्ष 2018 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो ये अमिताभ बच्चन को मिला है। नेक्स्ट है कि यूएस ओपन 2020 की महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीती हैं नाओमी ओसाका। नेक्स्ट है कि लोकपाल में कुल कितने न्यायिक सदस्य होते हैं? तो लोकपाल में कुल चार न्यायिक सदस्य होते हैं। नेक्स्ट हमारा भारत रत्न प्राप्तकर्ता प्रणब मुखर्जी भारत सरकार में किस मंत्री पद पर नहीं रहे हैं? तो गृह रक्षा मंत्री रहे, वित्त मंत्री रहे, विदेश मंत्री रहे, गृह मंत्री नहीं रहे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि नोट्स ऑफ ए ड्रीम पुस्तक के लेखक कौन है? तो नोट्स ऑफ ए ड्रीम पुस्तक के लेखक हैं कृष्णा त्रिलोक। नेक्स्ट है कि सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 व्यक्तिगत रूप से किसे प्रदान किया गया है? तो ये मिला है कुमार मुनन सिंह को। नेक्स्ट है कि वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त न्यायाधीशों की संख्या कितनी हो गई है? तो मुख्य न्यायाधीशों के अतिरिक्त न्यायाधीशों की कुल संख्या है तैंतीस। नेक्स्ट है विश्व में पहला एलिफेंट रिजर्व किस राज्य के द्वारा बनाया जा रहा है? तो पहला एलिफेंट रिजर्व जो है वो छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है कि भारत की पहली सेमी हाई स्पीड रेलगाड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस किन दो स्टेशनों के बीच चलती है? तो ये चलती है दिल्ली और वाराणसी के बीच। नेक्स्ट है कि इक्यानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2019 के तहत किस भारतीय लघु फिल्म को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट का अवार्ड मिला है? तो ये मिला है period end of the sentence. Next है कि विश्व के कितने देशों की अर्थव्यवस्था वर्तमान में ट्रिलियन डॉलर में है? तो ये वर्तमान में चौदह देशों की अर्थव्यवस्था जो है ट्रिलियन डॉलर में है। नेक्स्ट है कि नासा द्वारा पंच मिशन की घोषणा हाल ही में की गई है, यह किसका अध्ययन करेगा? तो पंच मिशन जो है वो सूर्य की अध्ययन करेगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में क्षेत्रीय पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला, तो नेशनल पीपुल्स पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट है कि हाल ही में ग्रीन पीस के जारी रिपोर्ट के अनुसार मानव जनित सल्फर डाइऑक्साइड SO2 का सबसे बड़ा उत्सर्जन करता देश कौन है? तो सबसे बड़ा SO2 का उत्सर्जन करता है भारत। नेक्स्ट है कि वर्तमान में लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो उनका नाम है अधीर रंजन चौधरी।
नेक्स्ट है कि किस देश ने विश्व के पहले तैरते परमाणु ऊर्जा संयंत्र का सफल परीक्षण किया है? तो ये है रसिया ने। नेक्स्ट है कि आईसीसी मैच रेफरी पैनल में शामिल होने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो उनका नाम है जीएस लक्ष्मी। नेक्स्ट है कि पॉल्यूशन टैक्स लागू करने वाला विश्व का पहला शहर कौन बन गया है? तो वो शहर है लंदन। नेक्स्ट है कि भारत के किस मेट्रो रेल ने हाल ही में पहली बार सौर ऊर्जा से मेट्रो चलाकर इतिहास रचा है? तो सौर ऊर्जा से चलाया है दिल्ली मेट्रो रेल। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री ने किस क्षेत्र के लिए वन नेशन वन कार्ड जारी किया है? तो वन नेशन वन कार्ड जो है वो जन वितरण प्रणाली के लिए जारी किया गया है। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री ने किस जगह प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का शुभारंभ किया है? तो ये किया है बस्तर में। नेक्स्ट हमारा यूनिसेफ द्वारा हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किस एशियाई देश में बाल कुपोषण तेजी से घटा है? तो वो घटा है बांग्लादेश में। नेक्स्ट है कि किस अभिनेता को world book of records London द्वारा सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है मनोज कुमार को। नेक्स्ट है कि let me say it now नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं राकेश मारिया। नेक्स्ट है कि हरियाणा राज्य सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने पर खिलाड़ियों को कितने करोड़ रुपए के पुरस्कार देने की घोषणा किया है? तो ये किया है छः करोड़ रुपए का। नेक्स्ट है कि भारत का पहला एकल उपयोग प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो एकल हवाई प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा जो है वो नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है। नेक्स्ट है कि भारतीय रेलवे का कौन सा जोन जो है वो ऊर्जा तटस्थ पर रेलवे स्टेशन का संचालन करने वाला देश का पहला जोन बन गया है? तो वो बन गया है दक्षिण मध्य रेलवे। नेक्स्ट है कि केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में शुरू की गई अटल भूजल योजना के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान से 450 मिलियन डॉलर का ऋण हेतु समझौता किया गया है? तो ये किया गया है विश्व बैंक से। तो ये था कुछ टेस्ट नंबर 18 के कुछ क्वेश्चंस। अब हम लोग देखते हैं टेस्ट नंबर 19 के क्वेश्चंस को। Practice Test नंबर 19 का जो पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि गैस आधारित पावर प्लांट के लिए रिलायंस पावर का किस देश के साथ समझौता हुआ है? तो रिलायंस पावर जो है वो बांग्लादेश के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट हमारा आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत कब की गई है? तो इसकी शुरुआत 23 सितंबर 2018 को किया गया था। नेक्स्ट है कि पुस्तक girl power India women who broke rules के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं नेहा जे हीरानंदनी। नेक्स्ट है कि अगस्त 2020 में किस प्रसिद्ध उर्दू कवि का इंदौर में कोविड 19 के इलाज के दौरान निधन हो गया है? तो उनका नाम है राहत इंदौरी। नेक्स्ट है कि किसकी अध्यक्षता में खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 हेतु चयन समिति गठित किया है? तो ये किया है मुकुंद कम शर्मा के अध्यक्षता में। नेक्स्ट है कि वर्तमान में किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है हार्दिक सतीश चंद्र शाह को। नेक्स्ट है कि हाल ही में रूस द्वारा किस देश को एस फोर हंड्रेड मिसाइल सुरक्षा प्रणाली की आपूर्ति पर रोक रोक लगा दी गई है? तो ये चीन को आपूर्ति पर रोक लगा दिया है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2020-23 के लिए एक नई राज्य औद्योगिक विकास नीति की शुरुआत किस राज्य सरकार ने किया है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश सरकार ने।
नेक्स्ट है हमारा कि विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इंदिरा वन मितान योजना शुरू किए जाने की घोषणा किया है? तो ये किया है छत्तीसगढ़ सरकार ने। नेक्स्ट है कि दिए गए राज्य एवं उनके द्वारा शुरू किए गए डिजिटल पहल में कौन सा सुमेलित है? तो ये है सुमेलित बिहार उन्नयन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा केंद्रीय श्रम और श्रम और रोजगार मंत्रालय ने श्रमिकों व रोजगार प्रदाताओं को की शिकायतों का निवारण करने के लिए किस पोर्टल लॉन्च किया है? तो वो पोर्टल का नाम है संतुष्ट पोर्टल। नेक्स्ट है कि हाल ही में चर्चा में रहा एनपीआर पहली बार कब तैयार किया गया था? तो एनपीआर जो है वो पहली बार 2010 में तैयार किया गया था। नेक्स्ट है कि ऑपरेशन क्लीन आर्ट किस प्रजाति की के बाल की तरक्की को रोकने के लिए चलाया जा रहा है? तो ये नेवला की तरक्की को रोकने के लिए चलाया जा रहा है। नेक्स्ट हमारा कि पॉलिटिक्स ऑफ ऑपरेटिज्म पुस्तक किसने लिखा है? तो इनका नाम है आरपीएन सिंह। नेक्स्ट है कि 1 फरवरी 2020 को आयोजित ऑस्ट्रेलिया ओपन का महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ओपन का महिला एकल खिताब जीता है सोफिया केनिन के द्वारा। नेक्स्ट है कि भारतीय रेलवे द्वारा कौन सा एकीकृत मोबाइल नंबर जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है 139। नेक्स्ट है कि इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान किस मंत्रालय या आयोग के द्वारा जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इस विश्व कप का आयोजन इंग्लैंड तथा वेल्स में किया गया, ये सही है। इस विश्व कप में कुल 10 टीमों ने भाग लिया, सही है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के रूप में बेन स्टोक्स को चुना गया, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि ten studies in Kashmir history and politics के लेखक कौन है? तो इन पुस्तक के लेखक हैं professor K N Pandit. Next हमारा जी फोर्टी सेवन का जी सेवन का छियालीसवां शिखर सम्मेलन 2020 कहाँ हुआ? तो ये अमेरिका में। नेक्स्ट हमारा मित्र शक्ति संयुक्त थल सेना अभ्यास किन दो देशों के बीच किया जाता है? तो मित्र शक्ति किया जाता है भारत और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट हमारा बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान है चालीसवां। नेक्स्ट है कि सातवीं आर्थिक जनगणना की शुरुआत हाल ही में किस राज्य के द्वारा की गई है? तो सातवीं आर्थिक जनगणना की शुरुआत जो है वो त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने जुलाई 2019 में अंतर्राज्यीय जलमार्ग पर वाटर टैक्सी की शुरुआत करने की घोषणा किया है? तो वाटर टैक्सी की शुरुआत करने की घोषणा किया है गोवा ने। नेक्स्ट हमारा हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा अपने राजकीय पक्षी को बचाने के लिए एक ऐप जारी किया गया है? तो ये किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा 2019-20 के खरीफ के लिए धान के समान किस्म का एमएसपी कितना प्रति क्विंटल है? तो ये है अठारह सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल।
नेक्स्ट है कि 13 फरवरी 2020 को किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने स्टेप विथ रिफ्यूजी अभियान का शुरुआत किया है? तो ये किया है यूएनएचसीआर ने। नेक्स्ट है कि वीजी सिद्धार्थ जिन्होंने हाल ही में आत्महत्या कर लिए थे कौन थे? तो वो एक कर्नाटक के उद्योगकर्ता हैं। नेक्स्ट हमारा छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किसे बेस्ट फीचर फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया? तो बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है हेलोर को। नेक्स्ट है हमारा नोटा का तीसवां सदस्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है उत्तरी मैसेडोनिया। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार की कैबिनेट में माँ बाप की सेवा नहीं करने वाले बच्चों को जेल भेजने का फैसला लिया गया है? तो ये लिया गया है बिहार के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा संयुक्त राष्ट्र की संस्था आईएलओ ने हालिया रिपोर्ट के अनुसार विश्व की सबसे बड़ी औद्योगिक दुर्घटना में से एक किसे माना है? तो वो माना है भोपाल गैस त्रासदी 1984 को। नेक्स्ट हमारा कि लोकसभा चुनाव 2019 में चुनी गई देश की सबसे युवा सांसद कौन है? तो उनका नाम है चंद्रानी मुर्मू। नेक्स्ट है कि व्यापार को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारत ने किस देश के साथ पहले कार्गो फेरी सेवा शुरुआत किया है? तो ये किया है मालदीव के साथ। नेक्स्ट है कि विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में एम सी मैरी कॉम अब तक कुल कितने पदक जीती हैं? तो अब तक कुल आठ पदक जीती हैं। नेक्स्ट है हमारा कि भारत सरकार द्वारा टीबी समाप्त करने का लक्ष्य है, तो भारत सरकार द्वारा जो टीबी समाप्त करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो रखा गया है 2025 तक। नेक्स्ट है कि इंडस्ट्री 4.0 का संबंध है, तो ये ऑटोमेशन से है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कहाँ पर हिंदी को न्यायालय में तीसरी आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है? तो ये दिया गया है कहाँ? अबू धाबी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Abu Dhabi. Next हमारा जनजातीय संग्रहालय जो स्वतंत्रता सेनानियों को समर्पित किया गया है किस राज्य में बनेगा? तो वो बनेगा गुजरात में। नेक्स्ट है कि क्लीन प्लेट अभियान किस देश ने शुरू किया है? तो क्लीन प्लेट अभियान जो है वो चाइना के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट है कि यूरोपीय संघ ने निर्माण श्री परियोजना किस भारतीय राज्य के लिए शुरू किया है? तो वो किया है महाराष्ट्र और उड़ीसा के लिए। नेक्स्ट है कि ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर किस राजनेता के नाम पर किया गया है? तो ये किया गया अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर। नेक्स्ट है कि द एनीवेयर स्कूल नामक पहल की घोषणा किसने की है? तो द एनीवेयर स्कूल नामक पहल की घोषणा गूगल के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि इक्यानवेवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो ये गोवा में। नेक्स्ट है हमारा किस देश ने स्पुतनिक फाइव नाम से दुनिया की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लेकर आया है? तो ये करने वाला जो देश है वो है रसिया। नेक्स्ट है हमारा कि पुस्तक क्रिकेट ड्रोना के लेखक कौन है? तो पुस्तक क्रिकेट ड्रोना के लेखक हैं जातिन परांजपे। नेक्स्ट है हमारा रेलवे बोर्ड का पहला सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है बी के यादव को। नेक्स्ट है कि गंदगी भारत छोड़ो अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट है हमारा कि ऑनलाइन शिक्षा के लिए जी स्वीट और गूगल क्लासरूम लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये पहला राज्य है महाराष्ट्र। नेक्स्ट है हमारा गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु निम्न में से किस ऐप को लॉन्च किया है? तो ये किया है कोरमो जॉब शॉप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। तो ये था कुछ प्रैक्टिस टेस्ट नंबर 19। अब हम लोग देखते हैं प्रैक्टिस टेस्ट नंबर 20 के कुछ क्वेश्चंस को।
पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में किस कंपनी के द्वारा प्रोजेक्ट जीरो लॉन्च किया गया? तो प्रोजेक्ट जीरो जो है वो अमेजन के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है कि इनमें से किस केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा नहीं है? तो लद्दाख में विधानसभा नहीं है। नेक्स्ट है, भारत में नए मुख्य न्यायाधीश अरविंद बोबडे किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं? तो अरविंद बोबडे जो हैं वो मध्य प्रदेश के भी मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। नेक्स्ट है, नवंबर 2019 में चर्चा में रहा ऑपरेशन माँ संबंधित है। तो ऑपरेशन माँ जो है वो लाप, लापता युवकों को खोजने से संबंधित है। नेक्स्ट है, चर्चा में रहा अयोध्या विवाद का फैसला कुल कितनी जमीन पर था? तो ये था दो दशमलव सात सात एकड़ पर। नेक्स्ट है हमारा कि गृह मंत्रालय ने असम राइफल्स के को किस अर्धसैनिक बल में विलय करने का प्रस्ताव रखा है? तो ये रखा है आईटीबीपी में इसको विलय किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा बीसवां पशुधन गणना 2019 कितने वर्षों के अंतराल के पश्चात यह गणना किया गया है? तो ये सात वर्षों के अंतराल पर किया गया है। नेक्स्ट हमारा कि द टेस्टामेंट्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो उनका नाम है मार्गरेट एटवुड। नेक्स्ट है हमारा राफेल लड़ाकू विमान उड़ाने वाली भारत की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बन गई है? तो उनका नाम है शिवांगी सिंह। नेक्स्ट है कि भारत ने पहला डे नाइट टेस्ट किसके विरुद्ध खेला है? तो भारत जो है पहला डे नाइट टेस्ट जो है वो बांग्लादेश के विरुद्ध खेला है। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में बाल श्रम और मानव तस्करी के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से मुक्ति कारवां अभियान को शुरू किया गया है? तो ये किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है कि भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है जेपी नड्डा को। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में चौबीसवें महालेखक नियंत्रक सीजीए के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो वो उनका नाम है सीजीए के रूप में नियुक्त किया गया है सोमा राय को। नेक्स्ट है हमारा भारत किस वस्तु का सर्वाधिक आयात करता है? तो भारत जो है वो कच्चा तेल का सर्वाधिक आयात करता है। नेक्स्ट है कि हाल ही में शाला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया गया है, जिसके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इस पोर्टल को नवोदय विद्यालय समिति के लिए लॉन्च किया गया है, ये बिल्कुल सही है। शिक्षकों, कर्मचारियों एवं छात्रों के बीच सूचना साझा करने के लिए यह एक एकीकृत प्लेटफॉर्म प्रदान करेगा, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो कथन एक और कथन दो जो है वो दोनों सही है। नेक्स्ट है हमारा कि तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है लखनऊ में। नेक्स्ट है कि 2019 के खेलो इंडिया यूथ गेम्स में किस खेल को शामिल किया गया है? तो ये किया गया है लॉन बॉल्स को और साइकिलिंग दोनों को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों को। नेक्स्ट है कि सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो कौन सा उपग्रह लॉन्च करेगा? तो सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो जो है वो आदित्य नामक उपग्रह को लॉन्च करेगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में वन क्षेत्र को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने एक छात्र एक वृक्ष योजना प्रारंभ किया है? तो एक छात्र एक वृक्ष योजना प्रारंभ करने वाला जो राज्य है वो है मध्य प्रदेश।
नेक्स्ट है कि तमिलनाडु सरकार द्वारा विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए किस वैज्ञानिक को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है के सिवन को। नेक्स्ट हमारा हाल ही में कौन सा रेलवे स्टेशन भारत का पहला नेत्रहीन मैत्रीपूर्ण रेलवे स्टेशन बन गया है? तो ये बना है मैसूर रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट है कि सिमोना बाइल्स का संबंध है, तो सिमोना बाइल्स का जो संबंध है वो जिम्नास्ट से है। नेक्स्ट है हमारा बिकमिंग किन की कृति है? तो बिकमिंग की अगर बात करते हैं तो बिकमिंग जो है वो मिशेल ओबामा की कृति है। नेक्स्ट हमारा डूरंड कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? तो डूरंड कप 2019 का आयोजन कोलकाता में किया गया है। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक की पहली महिला मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है अंशुला कांत को। नेक्स्ट है कि मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण अधिनियम 2019 में कितने वर्षों के सजा का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया है तीन वर्ष के सजा का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट हमारा ई व्हीकल्स चार्जर्स पर जीएसटी दर 1 अगस्त 2019 से कर दिया गया है। कितना? तो 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। नेक्स्ट है कि इंटरनेट यूजर की रैंकिंग में भारत का स्थान है, तो इंटरनेट यूजर की रैंकिंग में भारत का जो स्थान है वो ऊपर से दूसरा है। नेक्स्ट है कि विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत किस वर्ष तक चीन से अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा? तो भारत 2027 तक चीन से अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो वर्तमान में भारत में 25 उच्च न्यायालय हैं। नेक्स्ट है कि वर्ल्ड इंडिया फूड 2019 का आयोजन 1 से 4 नवंबर के बीच कहाँ किया गया? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट है कि रॉयल सोसाइटी की फेलो चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? तो उनका नाम है गगनदीप कौंग। नेक्स्ट है कि किस राज्य की जनजातियों ने गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के में नाम दर्ज कराने के लिए कोन्याक नृत्य प्रदर्शन किया है? तो ये किया है नागालैंड की जनजातियों ने। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने उस एंजाइम की खोज की है जो बैक्टीरिया की कोशिका दीवार को तोड़ने में सक्षम है? तो ये किया है centre for cellular and molecular biology ने। नेक्स्ट हमारा अमेजन की अंतरिक्ष कंपनी ब्लू ओरिजिन ने वर्ष 2024 में किस प्रोब से मानव को भेजने की घोषणा किया है? तो ये किया है ब्लू मून से। नेक्स्ट है कि भारतीय रिजर्व बैंक की किस कमेटी की सिफारिश पर भारत में पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री स्थापित की जा रही है? तो ये किया जा रहा है बाई एम देवस्थली समिति की सिफारिश पर। नेक्स्ट है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 5 से 29 वर्ष के बीच बच्चों एवं लोगों की मृत्यु का अग्रणी कारण क्या है? तो वो है सड़क दुर्घटना। नेक्स्ट है हमारा कि थार्ड क्या है? तो थार्ड जो है वो एक अमेरिका की एंटी मिसाइल रक्षा प्रणाली है। नेक्स्ट है कि चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो चौवनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से अमिताभ घोष को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2020 की मिस डिवा किसे चुना गया है? तो मिस डिवा चुना गया है एडलिन कैस्टेलिनो को। नेक्स्ट हमारा भारतीय सेना ने दुनिया का पहला बुलेट प्रूफ हेमलेट विकसित किया है। इसे विकसित करने वाले प्रमुख व्यक्ति हैं, तो इसके विकसित करने वाला प्रमुख व्यक्ति जो है उनका नाम है मेजर अनूप मिश्रा।
नेक्स्ट हमारा नासा की अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टीना कोच अंतरिक्ष में कितने दिन रहने का रिकॉर्ड बनाकर पृथ्वी पर लौटी हैं? तो वो 328 दिन रहकर रिकॉर्ड बनाई हैं। नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने हाल ही में किसे 2019 का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? तो ये किया है पुलेला गोपीचंद को। नेक्स्ट है हमारा एक भारत श्रेष्ठ भारत किस मंत्रालय के द्वारा यह कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो ये किया गया है सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना को लागू करने में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो वो राज्य है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है हमारा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वर्ष 2024 तक देश में कितने नए एयरपोर्ट बनाने की घोषणा किया है? तो ये टोटल 100 एयरपोर्ट बनाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग ट्रेंड्स की रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तनपान दर में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो देश है श्रीलंका। नेक्स्ट हमारा विश्व के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में। नेक्स्ट है कि यूएनडीपी रिपोर्ट के अनुसार सतत विकास लक्ष्यों को हासिल करने के मामले में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य है? तो वो राज्य है तेलंगाना। नेक्स्ट है कि किस देश ने भारत, बांग्लादेश और मालदीव के पर्यटकों पर सतत विकास कर लगाने की घोषणा किया है? तो ऐसा करने वाला जो देश है वो है भूटान। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इसके आगे जो 20 से 25 जो सेट आप बचे हुए हैं 21 से लेकर 25 तक, वो सेट भी जल्दी आप लोगों को मिल जाएगा। Thanks for watching.